t 20 महाकुंभ की। तो t 20 का खुमार दुनिया पर चढ़ने लगा है। America और वेस्टइंडीज में खेले जा रहे मैच और इस टूर्नामेंट में हर रोज उलटफेर देखने को मिल रही है। लेकिन सबसे बड़ी उलटफेर कल देखने को मिली जब America ने 20 ओवर वाले फटाफट क्रिकेट में Pakistan को रौंद डाला। ये मुकाबला इतना जबरदस्त था कि सुपर ओवर तक पहुंच गया। पहली बार खेल रही अमेरिकी टीम ने उलटफेर करते हुए एक बार की चैंपियन Pakistan को ढेर कर दिया। कल के मैच के बाद Pakistan टीम को 2007 का वो मैच याद आ गया जब t 20 match में पहली बार खेल रही आयरलैंड ने इसी Pakistan को मात दी थी। कल फिर Pakistan के साथ वही हुआ।
t20 world cup में बड़ा उलटफेर, America के सामने Pakistan ढेर, भारतीय मूल के खिलाड़ी Pakistan पर भारी, कटी Pakistan की नाक, मिट्टी में मिली साख। कहते हैं क्रिकेट अनिश्चितताओं का खेल है, कब कौन बाजी पलट दे कहा नहीं जा सकता। शायद ही किसी ने सोचा होगा कि एक बार की चैंपियन Pakistan को America मात दे देगा, लेकिन अब सोच बदलनी होगी क्योंकि America ने अपनी सरजमी पर Pakistan को ऐसा धोया कि उसे सपने में भी ये टीम याद रहेगी। याद आएंगे वो खिलाड़ी जो भले ही America की टीम से खेल रहे हैं, लेकिन उनकी रगों में भारतीय खून दौड़ता है। भारतीय मूल के खिलाड़ियों ने ऐसा कहर बरपाया कि 2009 के चैंपियंस को दिन में ही रात नजर आई। दरअसल America ने t20 विश्व कप में Pakistan को रौंद दिया। 20 ओवर वाले मैच में Pakistan की ऐसी की तैसी करके रख दी। 20 ओवर के मैच में Pakistan को पटकनी दी। पहली बार वर्ल्ड कप खेल रही America ने 2009 के चैंपियंस को सुपर ओवर में हरा दिया। मैच इतना इंटरेस्टिंग था कि आखिरी ओवर तक विजेता नहीं मिला। फैसला सुपर ओवर में हुआ। जरा कैसे हारा Pakistan, ये भी जानिए। इस फिल्म की कहानी के हीरो America की ओर से खेल रहे भारतीय मूल के खिलाड़ी रहे, खास तौर पर मोनांक पटेल, सौरभ नेत्रवलकर, हरमीत सिंह, नीतीश कुमार। इतिहास बनाने वाली अमेरिकी टीम ने इन चारों का योगदान रहा। Pakistan और America के बीच जंग की शुरुआत टॉस से ही हो गई। America ने पहले टॉस जीता और गेंदबाजी का फैसला किया। Pakistan को 159 रन पर ही रोक दिया। अब बारी America की थी। America की ओर से कप्तान मोनांक ने 50 लगाई, एंड्रीस गॉस ने 35 और एरोन जोन्स ने 36 रन बनाकर स्कोर टाई कर दिया।
ये मैच तो टाई होने तक की बात थी। अब जरा सुपर ओवर का रोमांच जानिए, कैसे Pakistan सुपर ओवर में औंधे मुंह गिरा और ऐसा गिरा कि हार का मुंह देखना पड़ा। सुपर ओवर में पहले America की टीम ने बल्लेबाजी की। मैदान में America की ओर से आरोन जोन्स और हरमीत सिंह ओपनिंग करने आए। Pakistan के मोहम्मद आमिर की गेंदबाजी पर ताबड़तोड़ प्रहार करते हुए 18 रन बना डाले। सुपर ओवर में Pakistan को 19 रन का टारगेट मिला। अब बारी Pakistan की थी। सुपर ओवर में Pakistan की तरफ से फखर जमान और इफ्तिखार अहमद के द्वारा बल्लेबाजी की गई। दूसरी छोर पर सौरभ नेत्रवलकर ने जबरदस्त गेंदबाजी करते हुए Pakistan को 13 ही रन पर रोक दिया। America ने इतिहास रच दिया। America की Pakistan के खिलाफ किसी भी फॉर्मेट में ये पहली जीत है। America ने इस हार के साथ ही ग्रुप ए में पॉइंट टेबल पर पूरा समीकरण ही बदल दिया। America की इस जीत के बाद Pakistan के ग्रुप स्टेज से ही बाहर होने का खतरा भी मंडराने लगा है। अगर America अपने अगले दोनों मैचेस जीत जाती है तो वो सुपर 8 के लिए क्वालिफाई कर जाएगी और अगर America 12 जून को होने वाले मैच में भारत से हार जाती है तो भी उसके पास सुपर 8 में पहुंचने का मौका होगा, बशर्ते 14 जून को होने वाले अपने आखिरी लीग स्टेज के मैच में आयरलैंड को बड़े अंतर से हरा दें। वहीं Pakistan को अब भारत, कनाडा, आयरलैंड के खिलाफ मैच खेलना है। बाबर एंड कंपनी भारत के खिलाफ जीत दर्ज नहीं करती है तो वो ग्रुप स्टेज से ही बाहर होने की कगार पर आ जाएगी, क्योंकि ऐसी स्थिति में वो अधिकतम 4 अंकों तक पहुंच पाएगी। Bureau report, news 18।
और इसी के साथ इस बुलेटिन में इतना ही। खबरें जारी रहेंगी।